हैलो दोस्तों, तो आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा आसान पनीर चिल्ली की recipe जो बहुत ही कम चीज़ों के साथ बनने वाला है। तो इस recipe को पूरा देखिएगा ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप बहुत ही आसानी से पनीर चिल्ली की recipe समझ में आए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए बना करके देखते हैं कैसे बनाना है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लूँगी, तो इस चम्मच से मैंने लिया है। साथ ही यहाँ पर इसी चम्मच से एक चम्मच मैदा ले लूँगी, तो मैंने ले लिया है। और यहाँ पर मैं लूँगी आधा चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर काली मिर्च पाउडर है जो एक चौथाई चम्मच है। और यहाँ पर आपको लेना है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। बस इतना ही चीज़ लेना है आपको और सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से एक साथ मिक्स कर लेना है। तो इस तरीके से एक बार पनीर चिल्ली बना करके देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा आसान लगेगा। और साथ ही यहाँ पर मैंने दो सौ ग्राम paneer लिया है और paneer को मैंने इस तरीके से बड़े साइज़ के टुकड़ों में कट कर लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग टुकड़े बड़े छोटे कर सकते हैं। तो चलिए इसे ऐड कर देते हैं मिक्सर में। यहाँ पर आपको paneer को मैदे और कॉर्नफ्लोर के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से कोटिंग करनी है। बिल्कुल इस तरीके से हाथों की हेल्प से आपको मिक्स कर लेना है। तो इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा जूसी बन करके तैयार होता है। और साथ ही यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी ले करके मैं इसे अच्छे से कोट करूँगी ताकि बहुत ही बढ़िया कोटिंग हो paneer के ऊपर। तो इस तरीके से आपको थोड़ा-थोड़ा पानी लेना है, पहले एक बार में ही ऐड मत करिएगा। पहले थोड़ा paneer में कोटिंग हो जाए, इसके बाद आपको थोड़ा सा पानी ऐड करना है और इसे थिक बैटर के रूप में कन्वर्ट कर लेना है। इतनी गाढ़ी होनी चाहिए कि paneer के ऊपर बहुत ही बढ़िया तरीके से कोटिंग होनी चाहिए। देखिए बिल्कुल इस तरीके से आपको तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर बहुत ही परफेक्ट तरीके से हमारा paneer जो है तैयार है। साथ ही यहाँ पर मैंने पैन ले लिया है, उसे गर्म होने के बाद ऐड कर रही हूँ कुकिंग ऑयल। यहाँ पर मैं paneer को फ्राई करने वाली हूँ। तो तेल को बिल्कुल इस तरीके से चारों तरफ स्प्रेड कर लीजिए। यहाँ पर तेल बहुत ही बढ़िया तरीके से गर्म हो चुका है, तो मैं एक एक करके सारे paneer को ऐड कर लूँगी। यहाँ पर आप paneer को ज़्यादा तेल में तल भी सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर कम तेल में से फ्राई करके दिखाऊंगी। इस तरीके से फ्राई करने से paneer ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड जूसी बन करके तैयार होता है।
तो एक बार इस तरीके से आप पनीर चिल्ली बना करके देखिएगा, आप सारे तरीके भूल जाएंगे क्योंकि ये recipe बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाला है। तो यहाँ पर आपको फ्लेम को मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर मैंने सारे paneer को ऐड कर लिया है और थोड़ी थोड़ी देर बाद आपको इसे पलटते रहना है ताकि ये चारों तरफ से प्रॉपर तरीके से सीख सके। तो ये देखिए मैं यहाँ पर इसे पलट रही हूँ। तो बिल्कुल आपको इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है, फ्लेम को हाई मत रखिएगा वरना जल सकता है ये, और आपको बहुत ही ध्यान से इसे पलटते रहना है। आपने बहुत ही तरीके से पनीर चिल्ली बना करके खाई होगी, पर ये तरीका बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट होने वाला है। और इस recipe में मैंने एक चीज़ नहीं ऐड किया है, उसके बिना भी ये recipe बहुत ही ज़्यादा बढ़िया टेस्ट देता है। तो इस recipe को ट्राई करना तो बनता है। तो यहाँ पर मैं paneer को बहुत ही बढ़िया तरीके से चारों तरफ से पलट पलट करके सेक रही हूँ ताकि ये चारों तरफ से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन करके तैयार हो सके। तो बिल्कुल इस तरीके से आपको बनाना है। तो यहाँ पर देखिए paneer बहुत ही बढ़िया तरीके से फ्राई हो चुका है। तो बस इतना ही आपको पकाना है। ऊपर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया गोल्डन सा कलर आ चुका है। तो यहाँ पर मैंने सारे paneer को निकाल लिया है।
तो मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो बिल्कुल इस तरीके से आपको सारे paneer को फ्राई कर लेना है।
तो चलिए हमारा अगला स्टेप में चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने पैन में तेल ले लिया है और साथ ही बहुत सारा आपको लहसुन ऐड करना है। यहाँ पर मैंने पच्चीस से तीस लहसुन को बारीक कट कर लिया था अपने paneer के क्वांटिटी के अकॉर्डिंग, और मैंने सारे लहसुन को ऐड कर दिया है। आपको आधा मिनट इसे हाई फ्लेम पर भूनना है। साथ ही यहाँ पर बारीक कटा हुआ एक इंच के करीब अदरक है, हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ चार से पाँच, और यहाँ पर मोटी वाली हरी मिर्च आती है ना, आपको वो वाला बारीक कट करके ऐड करना है। साथ ही प्याज को इस तरीके से क्यूब में कट करके ऐड करिएगा क्योंकि इससे अच्छा दिखता है पनीर चिल्ली। तो यहाँ पर मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड कर दिया है, मैं इसमें शिमला मिर्च ऐड नहीं कर रही हूँ। हाँ, अगर आपके पास शिमला मिर्च नहीं भी है तो आप बहुत ही बढ़िया टेस्ट वाला पनीर चिल्ली बना करके तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसलिए इसे विदाउट शिमला मिर्च बनाया है ताकि बहुत लोग सोचते हैं शिमला मिर्च नहीं है तो मैं पनीर चिल्ली कैसे बनाऊं। तो बिल्कुल कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। यहाँ पर ऐड करूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और यहाँ पर आधा छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर।
यहाँ पर काली मिर्च पाउडर ऐड करने से बहुत ही बढ़िया पनीर चिल्ली में टेस्ट आता है।
और यहाँ पर आपको नमक ऐड करते वक्त ध्यान देना है क्योंकि हम इसमें बहुत सारे सॉसेस भी ऐड करने वाले हैं, तो उसमें भी नमक होता है और हमने paneer में भी नमक ऐड किया था, तो बहुत ही ध्यान से आपको नमक ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको अच्छे तरीके से हाई फ्लेम पर इसे एक मिनट के लिए भून लेना है। साथ ही यहाँ पर दो चम्मच ऐड करूँगी रेड चिली सॉस, यहाँ पर दो चम्मच ऐड करूँगी ग्रीन चिली सॉस, साथ ही एक चम्मच आपको ऐड करना है सोया सॉस।
इसे ऐड करने के बाद एक चम्मच ऐड कर लूँगी विनेगर। चलिए इसे ऐड कर लेते हैं और आपको सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है एक बार। हाई फ्लेम पर आपको इसे आधा मिनट अच्छे से पका लेना है प्याज के साथ। ये देखिए बहुत ही बढ़िया कलर दिख रहा है और बहुत ही बढ़िया टेस्ट भी देता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर ऐड कर रही हूँ घोल, जिसमें मैंने कॉर्नफ्लोर मैदा ऐड किया था ना paneer को कोट करने के लिए, वही वाला है जो बच गया था, उसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है और इसमें ऐड कर दिया है। तो यहाँ पर आप अगर ज़्यादा ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा पानी ऐड कर लीजिएगा और अगर ड्राई बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल मेरे हिसाब से पानी ऐड करिएगा। तो यहाँ पर मैं बहुत ही थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ। साथ ही अच्छा सा कलर आने के लिए एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पर आप चाहे तो कलर भी ऐड कर सकते हैं, बहुत लोग कलर भी ऐड करते हैं, लेकिन मैं यहाँ आपको कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से बहुत ही बढ़िया कलर वाला पनीर चिल्ली बना करके दिखाऊंगी। सभी चीज़ों को मिक्स कर दिया है, अच्छे से बॉयल भी आ गया है। तो यहाँ पर हम सारे paneer को ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई करके रखे हुए थे। तो बिल्कुल आपको सारे paneer को ऐड करना है, लेकिन ग्रेवी में बॉयल आने के बाद ही ऐड करिएगा। और हाई फ्लेम पर इसे दो मिनट तक कंटिन्यू चलाते रहना है आपको। तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। इस प्रोसेस को ज़रूर से ध्यान दीजिएगा और ज़रूर से फॉलो करिएगा। इस तरीके से बनाने से आपका पनीर चिल्ली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा और बहुत ही अंदर से जूसी बन करके तैयार होगा। एक बार इस ट्रिक से मेरे तरीके से बना करके देखिएगा, आप तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। साथ ही आपका फैमिली भी आपका बहुत तारीफ़ करने वाला है। तो यहाँ पर बिल्कुल इस तरीके से आपको कंटिन्यू चलाते रहना है दो मिनट तक हाई फ्लेम पर। और यहाँ पर देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारा जो पनीर चिल्ली का कलर है आया हुआ है। तो बिल्कुल यहाँ पर बिना कोई कलर का बहुत ही परफेक्ट पनीर चिल्ली बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पर जो मैंने आपके साथ recipe शेयर किया है वो dry paneer chilli का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिना कोई फूड कलर ऐड किए भी बहुत ही परफेक्ट कलर वाला पनीर चिल्ली बना करके तैयार किया है मैंने। तो बिल्कुल इस तरीके से बनाइए और टेंशन फ्री होके सर्व करिए, बहुत ही तारीफ मिलने वाला है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करिएगा और इस recipe को बनाने के बाद अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा। Thanks for watching.